मारुति सुजुकी की विटारा ब्रेजा ऐसी सब कॉम्पैक्ट SUV है जो भारत में बहुत पसंद की जाती है। इसी वजह से कंपनी इसका 2022 मॉडल जल्द पेश करने वाली है। इसके मुकाबले में अभी भारतीय मार्केट में अन्य कंपनियों की भी कई कारें लाइनअप में हैं। यही वजह है कि इसे मुकाबले में आगे रखने के लिए कंपनी कार का नया मॉडल लेकर आ रही है। इस बार कंपनी नए ब्रेजा को कई बदलाव और नए फीचर्स के साथ बाजार में लाने की तैयारी कर रही है। कार का साइज पहले जैसा ही रहने वाला है, लेकिन इसके अगले और पिछले हिस्से में कई बदलाव किए गए हैं। आइए कार के बारे में हम आपको पूरी जानकारी बताते हैं। इससे पहले आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel real auto news को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। इसके फ्रंट की बात करें तो यहाँ पर आपको नई क्रोम फ्रंट ग्रिल मिलेगी जो कि काफ़ी बेहतर नज़र आती है। इसके अलावा एलईडी पार्किंग लाइट के साथ halogen projector headlamps, body coloured bumper देखने को मिलते हैं। ब्लैक स्किड प्लेट गार्निश और बॉडी कलर डोर हैंडल भी यहाँ दिए गए हैं। इसके अलावा 16 inch diamond cut alloy wheels भी इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। साइड प्रोफाइल में ज़्यादा कोई ख़ास बदलाव नहीं किया गया है, जबकि इसके पीछे नए एलईडी टेल लैंप्स देखने को मिलते हैं जो कि इस बार काफ़ी अच्छे लगते हैं। इसके अलावा रूफ माउंटेन स्पॉइलर, बूट पर क्रोम स्ट्रिप और LED high mount stop lamp जैसे फीचर्स आप इस गाड़ी में देख सकते हैं। नई मारुति ब्रेजा में डेढ़ litre K fifteen B petrol engine दिया गया है जो 103 bhp का पावर और 138 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इसके साथ इसमें पाँच स्पीड मैनुअल और चार स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के ऑप्शन हैं। ऑटोमेटिक गियर बॉक्स वाले वेरिएंट में मारुति की स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी भी दी गई है। मैनुअल गियर बॉक्स में ब्रेजा का माइलेज सत्रह दशमलव जीरो तीन किलोमीटर, जबकि स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आने वाले ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वेरिएंट का माइलेज अठारह दशमलव सात छः किलोमीटर प्रति लीटर है। कैबिन की बात करें तो ब्रेजा के फेस लिफ्ट मॉडल में लेदर फिनिश स्टीयरिंग व्हील और नया सात inch smart play studio infotainment system दिया गया है। इस इंफोटेनमेंट सिस्टम में आप live traffic update, voice recognition, vehicle alert और क्यूरेटेड ऑनलाइन कंटेंट जैसी सुविधाएं देखने को मिलेंगी। साथ ही पहले की तरह इंफोटेनमेंट सिस्टम एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले भी सपोर्ट करता है। सेफ्टी के लिए इसमें dual front airbag, anti lock braking system के साथ EBD, reverse parking camera, driver और को ड्राइवर सीट बेल्ट जैसे अहम सेफ्टी फीचर्स दिए गए हैं। इस बार भी इसमें साइड एयरबैग्स देखने को नहीं मिलेंगे। इस कार की कीमत चार लाख दस हज़ार के आसपास रहने की उम्मीद है। इसकी लॉन्चिंग इसी साल पहले हाफ में हो सकती है। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है कार की ये डिटेल वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो जाते जाते इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब।